नमस्कार। आज हम लोग फिर से बहुत सेंसिटिव विषय जो देश के लिए इस समय बहुत अहम और बहुत सेंसिटिव है, Pulwama में जो हुआ है उसको बात करना चाह रहे हैं। Pulwama में आज सुबह फिर आतंकियों को पकड़ने की कार्रवाई में जो हमारे कुछ जवान और एक मेजर फिर से शहीद हुए हैं। ये एक कंटिन्यूअस चीज़ पिछले चार पाँच छः दिन से चल रही है। इस समय एक मैं इन बात को इसलिए रेस कर रहा हूँ कि जैसा था कि पूरा देश एक साथ खड़ा है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। इसमें भी दो राय नहीं है कि सारे लोग जो भी आ, किसी भी पार्टी के हों वो भी इस समय एक एक स्वर में बात कर रहे हैं। आ, केजरीवाल जैसा व्यक्ति जो चीफ मिनिस्टर हैं और जिनको अपनी समस्याएं हैं BJP और उनके बीच में, वो भी साफ साफ स्टेटमेंट दे रहे हैं कि हम पीएम मोदी जी के पीछे खड़े हैं, बताइए क्या करना है। मैं इस रिस्क के साथ इस बात को कह रहा हूं कि मैं जानता हूं कि मेरी भी ट्रोलिंग भयंकर ढंग से हो सकती है। पहली चीज़, मुझे ऐसा लगता है कि ये जितने जवान आए थे उनके घर पे जाके सरकार की तरफ से ठीक से उनकी उनको शहीद के का वो दर्जा देके और उनको वो मान और सम्मान दिया गया, ये ये अच्छी बात है और सबको ये लगा कि गर्व की बात है। आ, लेकिन कहीं कहीं मुझे ऐसा लग रहा था कि सारे लोग ये कह रहे हैं, अच्छा क्या ये सब लोग रहे हैं कि इसका राजनीतिकरण ना हो, लेकिन कहीं ना कहीं वो ऐसा लग रहा है कि इसका राजनीतिकरण हो रहा है। आ, पहला जो मतलब हर जगह एक एक सीनियर मंत्री उनके साथ गया और ये बहुत अच्छी बात थी, आ, सम्मान दिखाया गया। लेकिन दूसरी तरफ जो भी व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पे है, फेसबुक पे है, बाढ़ आई हुई है इस तरह के लोगों की, जहां पे देखिए एक जो सबसे बड़ी देश की फैक्ट्री है वो सबको पता है कि वो फैक्ट्री कहाँ है। और मेरे पास भी उस तरह के सोशल मीडिया है, मैं भी उस तरह के ग्रुप में, मतलब लगातार लोग अपना कुछ नहीं लिख रहे हैं, उस फैक्ट्री से आए हुए माल को आगे बढ़ाए जा रहे हैं आंख बंद करके। और उसमें मुझे कहीं कहीं ऐसा लग रहा है कि आप इस समय किसी भी पार्टी को डिमीन मत करिए। जिस तरह की बातें आप कह रहे हैं वो ठीक नहीं है। देश में आज एक एक ऐसा ऐसे उस जगह खड़ा है कि जहां सारे देश के लोगों को एकजुट होकर रहना है। मैं इसी संदर्भ में एक पुराना वीडियो जब मोदी जी अभी प्राइम मिनिस्टर नहीं बने थे उसको आपको दिखाना चाह रहा हूं।
मुझे जवाब दीजिए, ये जो आतंकवादी है, ये नक्सलवादी है, उनके पास शस्त्र और बारूद कहां से आता है?
वो तो विदेश की धरती से आता है और सीमाएं संपूर्ण रूप से आपके कब्जे में है, सीमा सुरक्षा बल आपके कब्जे में है। मैंने उनको दूसरा सवाल पूछा, हमने कहा आतंकवादियों के पास धन आता है, हवाले से आता है, पूरा मनी ट्रांजैक्शन का कारोबार भारत सरकार के कब्जे में है, आर बी आई के अंडर में है, बैंकों के माध्यम से होता है। क्या प्रधानमंत्री आप इतनी निगरानी नहीं रख सकते कि ये जो धन विदेश से आकर के आतंकवादियों के पास जाता है आपके हाथ में है, आप उसको क्यों नहीं रोकते हैं? मैंने तीसरा सवाल उनको पूछा कि विदेशों से घुसपैठिए आते हैं, घुसपैठिए आतंकवादियों के रूप में आते हैं, आतंकवादी घटनाएं करते हैं, भाग जाते हैं। प्रधानमंत्री जी आप मुझे बताइए, सीमाएं आपके हाथ में है, कोस्टल सिक्योरिटी आपके हाथ में है, बी एस एफ सेना सब आपके हाथ में है, नेवी आपके हाथ में है, ये विदेश से घुसपैठिए कैसे घुस जाते हैं? मैंने चौथा सवाल पूछा, सारा कम्युनिकेशन भारत सरकार के अंडर में है, कोई भी अगर टेलीफोन पर बात करता है, ईमेल भेजता है, कोई भी कम्युनिकेशन करता है, भारत सरकार उसको इंटरप्ट कर सकती है। इंटरप्ट कर करके जानकारी आप पा सकती है कि आतंकवादी गतिविधि के अंदर कौन सा कम्युनिकेशन चल रहा है और आप उसे रोक सकते हो। मैं पूछना चाहता हूं प्रधानमंत्री जी को, इस विषय में आपने क्या किया है? मैंने पांचवा सवाल उनको पूछा कि आप विदेशों में जो आतंकवादी भाग चुके हैं, जो लोग विदेश में बैठ करके हिंदुस्तान में आतंकवाद की घटनाएं कर रहे हैं, उनको प्रत्यारोपण के द्वारा हिंदुस्तान लाने का हमें अधिकार होता है। आपकी विदेश नीति में वो क्या ताकत है? एक बार इन पांचों चीजों पर कुछ करके दिखाइए, आतंकवाद जड़मूल से उखड़ जाएगा। राज्यों के अधिकार हथिया करके राजनीति के करने के खेल छोड़ दीजिए। भाइयों बहनों, दिल्ली की सल्तनत के पास मेरे इन सवालों के जवाब नहीं है। दिल्ली की सरकार में वो सीना नहीं है, छियालीस इंच का सीना लगता है दोस्तों, तब जाकर।
अब आपने जब इस वीडियो में देखा तो मोदी जी ने मुख्य रूप से, और ये मैं वीडियो इसलिए दिखा रहा हूं कि शासन करना और विरोध में रहना अलग अलग दो बातें हैं। आप विरोध में रहते हुए, विपक्ष में रहते हुए बहुत सी चीजें आप कहते रहते हैं, लेकिन जब ये हमारे जवानों की आतंकवाद की बात आए तो मुझे ऐसा लगता है कि विपक्ष वालों को भी संयम रखना चाहिए, जो कम से कम Pulwama वाली घटना में अभी तक तो मुझे कहीं ऐसा नहीं दिखा है कि आ, किसी विपक्ष वाले ने कोई गलत ऐसा किया हो। एक वो रा, राहुल गांधी कहीं एक बैठ के फोन देख रहे हैं, उसको सारे मतलब जो फैक्ट्री के लोग हैं उसको कर रहे हैं, देखिए अपना फोन देख रहे हैं, देखिए अपना फोन देख रहे हैं। मतलब इस तरह की अगर आप इस तरह की बातें कर रहे हैं तो ये उचित नहीं है।
जो मोदी जी ने उस समय पांच बातें बहुत गंभीरता से उठाई हैं। उन्होंने कहा है कि शस्त्र और बारूद कहां से आते हैं? विदेश से आते हैं। उन्होंने कहा धन कहां से आता है? इन आतंकवादी गतिविधियों के रेफरेंस में वो कह रहे थे विदेश से आता है। आतंकवादी कहां से आते हैं? विदेश से आते हैं। कम्युनिकेशन कहां से होता है? विदेश से होता है। और फिर उन्होंने कहा है कि जो विदेश में जो आतंकवादी हैं उनका प्रत्यार्पण कब होगा और इसका होना चाहिए। और उन्होंने ये भी कहा कि राज्यों के अधिकार को आप न छीनें और इसको ठीक से होने दें। मुझे ऐसा लग रहा है कि जितनी बातें मोदी जी ने कही हैं ये उनको अपने दफ्तर में ही कहीं मढ़ के रख लेनी चाहिए और इसी पे कार्रवाई करनी चाहिए। आज ये बातें आप पे भी लागू हो रही हैं। हो सकता है देश ना पूछ रहा हो आपसे या इस समय किसी के पूछना, क्योंकि ये लोगों को लग रहा है टाइम नहीं, लेकिन आप अपने ही भाषण को देखिए रोज सुबह और फिर उसका जवाब देने की कोशिश करिए। वो सारी चीजें आज आप कह रहे थे ना कि सरकार के हाथ में है, सरकार आप सरकार तो आपकी ही है। और ये भी याद करके बताइए कि आपने पिछले पांच साल में कितने लोगों का प्रत्यार्पण कराया है आतंकियों का बाहर से। ये तो एक बात हो गई हमारे मोदी जी की। दूसरी बात ये, क्योंकि देखिए ये मैं इसलिए इस बात को इस रिस्क के साथ कि मुझे बहुत गालियां पड़ेंगी, मैं फिर कह रहा हूं, ये कहीं ना कहीं आप हमारे दे, देश का जो नेतृत्व है इस समय का, उसके विजन में कहीं क्लैरिटी की मुझे दिक्कत लग रही है। आप एक तरफ नवाज शरीफ को उनके जन्मदिन पे बधाई देने जा रहे हैं,
It's a welcome step, and the Prime Minister Narendra Bhai Modi has shown his uh, ability ability to tackle the thing. If uh, both the countries, they sit together, they talk about the outstanding issues, and those issues, uh, if they are resolved, definitely it will help Jammu Kashmir also.
यह हम दोनों देशों के संबंधों में एक महत्वपूर्ण पहलू का शुरुआत करेगा। अभी तक हमारे संबंध एकदम फॉर्मल, औपचारिक, प्रोटोकॉल से बंधित रहे हैं।
The recent visit of Prime Minister Shri Narendra Modi to Pakistan is an example of his capability of taking innovative steps in diplomacy.
हमारा तो सिर्फ ये सवाल है कि जब हम जरा सा भी कदम बढ़ाते थे Pakistan की तरफ, या मनमोहन सिंह सरकार कुछ भी Pakistan की तरफ निगाह भी उठा के देखती थी तो ये लोग हंगामा कर देते थे कि ना बात करो, ना उनकी तरफ देखो, एक सर के बदले में ग्यारह सर ले लो, हैं, और खबरदार जो तुमने Pakistan से बातचीत भी की। और यहाँ मैं देख रहा हूँ कि Pakistan से बातचीत तो छोड़ दो, प्रधानमंत्री बिना प्रोग्राम के पहुंच जा रहे हैं। तो ये जो है, ये मतलब दोहरा मापदंड नहीं होना चाहिए। हम करते थे तो हम हम पाप कर रहे थे, तुम कर रहे हो तो पुण्य कर रहे हो।
As a Marxist, I always welcome all the moves by either government of India or government of Pakistan, which is going to help us to improve our relation between the two countries.
देखिए, दो देशों में, दो देशों के प्रधानमंत्री में अगर कोई संवाद होता है तो मुझे लगता है उसमें कोई गुनाह नहीं है, लेकिन Pakistan के साथ क्या संवाद हो सकता है?
ये Pakistan और हिंदुस्तान के संबंध कोई दस बार मिलने से, तीन बार मिलने से नहीं सुलझ सकते हैं।
अब हम क्या करें, मतलब हम तो अपने नेतृत्व को जानते हैं, तो हम उस समय तीन साल पहले मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं इन मतलब Pakistan के गतिविधियों को या Pakistan को गाली दूं, चूंकि आप एक तरफ गए हैं बधाई देने, तो मैं क्या करूं, मैं भी कंफ्यूज हूं। तीसरा, आज की तारीख में एक मतलब आज के पेपर में एक अमित शाह जी ने असम में एक बड़ी, और वो हेडलाइन है पेपर की, अमित शाह जी का कहना है कि हम आसाम को कश्मीर नहीं बनने देंगे। मेरे ख्याल में ये स्टेटमेंट डीमीनिंग है। हिंदुस्तान का कोई राज्य हो, वो छोटा है या बड़ा है, उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा राज्य है, पौंडीचेरी या गोवा छोटे राज्य हैं, लेकिन कोई किसी के लिए डेरोगेटरी रिमार्क नहीं दे सकता है, कोई ये नहीं कह सकता हम वैसा नहीं बनने देंगे। आज हम उत्तर प्रदेश के हैं, मुझे मतलब मुझे इस बात का हरदम वो रहेगा कि जब हम बम्बई या कहीं जाते हैं तो हम लोगों को भैया बोला जाता है, और भैया कोई अच्छे स्वर में नहीं, हम लोगों को भैया बोला जाता है डेरोगेटरी के उसमें। तो आज अगर ये अमित शाह जी बोल रहे हैं कि ये आसाम को कश्मीर नहीं बनने देंगे, तो कहीं ना कहीं वो किसी भी कश्मीरी की के लिए बहुत अच्छी बातें नहीं कह रहे हैं। और इस रेफरेंस में अमित शाह साहब से भी एक सवाल लोग पूछ सकते हैं कि जब पीडीपी की सरकार आपने साथ बनाई थी।
I now request Shri Mufti Mohammad Saeed.
जो मेरे ज़ेर गौर लाया जाए या जिसका मुझे बतौर रियासती वज़ीर इल्म हो की अंजामदही के लिए ऐसा करना मतलूब हो।
के लिए हैसियत से फ़राइज़ की बाज़ाबिता सरअंजाम दही के लिए ऐसा करना मतलूब हो।
अब आपने P D P के साथ बनाई सरकार, तब सब चीज़ें बहुत अच्छी हैं, तब Kashmir बहुत अच्छा, आप भी बहुत अच्छे हैं। चलिए, और एक अंतिम बात, सिर्फ एक बात याद कर लीजिएगा कि इसका जैश ए मोहम्मद और हिंदुस्तान का दुश्मन नंबर एक, अपराधी नंबर एक अजहर मसूद को निन्यानवे में किसने छोड़ा था। और अंत में एक छोटा फिर से एक सुझाव, अगर जो भी इसको कर रहा है उसको सुन, अगर उसके कानों तक पहुंचे, मेरे हिसाब से आप जब भी अब किसी भी शहीद के घर जा रहे हैं, वहां जा रहे हैं, तो वो जो भी जीते हुए मंत्री जी हैं वो वहां के लोकल एम एल ए जा रहे हैं, तो मुझे लगता है कि वहां के जो जो भी एम एल ए जीता नहीं था, वो किसी भी पार्टी का रहा हो, उसको भी अगर अपने साथ ले जाएंगे तो वो जेस्चर भी अच्छा होगा और लोगों को लगेगा कि आप राजनीतिकरण नहीं कर रहे हैं, आप वोट के चक्कर में नहीं जा रहे हैं। तो मतलब कहीं भी अगर आप देवरिया जा रहे हैं तो देवरिया के जो एम पी हैं वो हारे हुए एम पी को भी अगर अपने साथ ले जाएंगे तो ये एक बड़ा जेस्चर होगा। और मुझे ऐसा लगता है कि ये एक मैसेज भी पूरे देश में जाएगा कि इस बात का राजनीतिकरण नहीं किया जा रहा है। धन्यवाद। अगर आपको हमारा ये कार्यक्रम अच्छा लगा तो कृपया सब्सक्राइब करें और साथ में वो छोटी घंटी भी दबा दें, जिससे आपको जब भी कोई नया वीडियो, नया एपिसोड अपलोड हो तो आपको उसकी सूचना मिल जाए।